हेलो एवरीवन, आप सबों का स्वागत है आज के सेशन में। स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे मशीन इनपुट। आप लोग को दिखाई देता होगा मशीन इनपुट। मशीन इनपुट का ही अदर नाम है, दूसरा नाम है inputoutput. इसको inputoutput भी बोला जाता है या फिर मशीन इनपुट, ठीक है। ये IBPS PO या फिर RRB PO या फिर SO specialist officer के एग्जाम में या फिर SBI में, SBI PO में पूछे जाते हैं, ठीक है, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और स्कोरिंग भी है। यदि सही से आपको यदि लॉजिक समझ में आ गया तो फुल मार्क्स जो 5 मार्क्स जो पूछा जाएगा पूरे आप ला सकते हैं, ठीक है। हाँ, हो सकता है आप बोलेगा सर क्लर्क के बारे आप नहीं बता रहे हैं, तो क्लर्क के मेंस में आपको पूछा जाएगा। तो जब मैं पीओ के बारे बता रहा हूँ कि पीओ में आएगा और पीओ के लिए चलिए हम लोग देखते हैं मशीन इनपुट को, तो जब पीओ के लिए है तो क्लर्क के तो होगा ही, समझ गए ना। जिस तरह से ग्रेजुएशन मैं पास हूँ तो मैट्रिक और प्लस टू तो मेरा हो ही गया होगा, इसी तरह से। इसीलिए मैं क्लर्क के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि क्लर्क के लिए तो इंपॉर्टेंट होगा ही। जब पीओ मैं बोल रहा हूँ तो क्लर्क का तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो मशीन इनपुट काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जैसे अभी RRB PO का मेंस का एग्जाम होने वाला है तो उसको देखते हुए भी आप अपना तैयारी यहाँ से कर सकते हैं मशीन इनपुट का, आपको एक गाइडलाइन मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आज ये फर्स्ट वीडियो है, पहला वीडियो है, मैं एकदम बेसिक से स्टार्ट करना चाह रहा हूँ ताकि मशीन इनपुट में जिन-, जो लोग चाहते हैं कि उनका कमांड आ जाए तो यहाँ से देखकर आप अपना बेसिक अच्छा कर सकते हैं और कमांड ला सकते हैं। इसका सेकंड वीडियो भी मैं जल्द लाऊंगा, ठीक है। देखिए क्या लिखा हुआ है, in this chapter you are asked to identify the process done by a machine. एक मशीन के द्वारा जो भी प्रोसेस किया जाता है, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करना है, पता लगाना है कि मशीन क्या प्रोसेस कर रही है और आउटपुट दे रही है। These processes are performed repeatedly, ठीक है, वो जो है जो भी प्रोसेस करती है रिपीटेडली करती है, अलग-अलग तरह के प्रोसेस करते रहती है। कभी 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 ऐसा भी होता है कि पुराना जो प्रोसेस हुआ था फिर से वो रिपीट हो गया है, कभी नए प्रोसेस, कभी नए कुछ उसमें चेंजेज आ रहे हैं, फिर पुराना पैटर्न को फिर यूज किया जा रहा है, उस तरह से होता है, ठीक है। As per a prefixed pattern, पहले से एक डिसाइड रहता है, प्री प्लान रहता है कि क्या-क्या पैटर्न लेना है अलग-अलग स्टेप में, ठीक है। And subsequently we have a different output, we have a different output in different steps. हाँ सही है, हम लोग को अलग-अलग आउटपुट मिलता है अलग-अलग स्टेप्स में। जो भी स्टेप्स है ना उसी को हम लोग आउटपुट बोलते हैं। जो इनपुट लिखा रहेगा वो तो इनपुट है ही, लेकिन जो उसके स्टेप्स हैं उन्हीं स्टेप्स को ही बोला जाता है आउटपुट। जैसे 5 स्टेप है यानी 5 आउटपुट है, ठीक है।
Let's take a simple example to understand it. चलिए इसे समझने के लिए एक छोटा सा उदाहरण ले लेते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, the computer would be the best best example. हाँ, जो कंप्यूटर है वो बेस्ट एग्जाम्पल है मशीन इनपुट चैप्टर का, बेस्ट एग्जाम्पल कंप्यूटर है। कैसे? कंप्यूटर में हम लोग क्या करते हैं, इनपुट डालते हैं, ठीक है, इनपुट डालते हैं हम लोग, फिर उसके बाद वो प्रोसेस करती है, कंप्यूटर जो है वो प्रोसेस करती है और प्रोसेस, प्रोसेसिंग करने के बाद तुरंत ही उसका हम लोगों को आउटपुट दे देती है। कुछ ना कुछ प्रोसेस चलता होगा, इसके बाद आउटपुट वो दे देती है। जैसे हम लोग कुछ सर्च करते हैं, ठीक है, क्रोम में, ठीक है, हम लोग जैसे कुछ सर्च करते हैं तो तुरंत वो सर्च करके हम लोग को उसका रिजल्ट बता देती है, ठीक है ना। या हम लोग कुछ प्रिंट देते हैं, प्रिंट करते हैं और तुरंत फिर प्रिंटर से फिर प्रिंट होके फिर निकल जाता है, आउटपुट आ जाता है, उसी तरह का, ठीक है। देखिए, there are two types of questions in this chapter. ये जो चैप्टर है मशीन इनपुट, इसमें दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या तो एक शिफ्टिंग वाला क्वेश्चन होगा या फिर अरेंजमेंट होगा, ठीक है। नोट में याद रखिएगा, always check the last step of the arrangement, you will get an idea that what logic has been used in the arrangement. कभी भी आपको एक इनपुट दिया जाएगा और उसके स्टेप्स दिए जाएंगे। देखिए एग्जाम में कैसा पूछा जाता है, एग्जाम में आपको एक इनपुट दिया हुआ रहेगा और उस इनपुट का आउटपुट भी दिया हुआ रहेगा, मतलब स्टेप्स भी दिए रहेंगे। आपको अलग-अलग स्टेप्स में अलग-अलग लॉजिक और पैटर्न लगता है, उसको समझना पड़ेगा कि किस स्टेप में क्या पैटर्न चल रहा है। जब आप उसको समझ जाइएगा तो आपको फिर और एक इनपुट दिया जाएगा और उस इनपुट को सॉल्व करना है according to the above input and its step. ऊपर में जो इनपुट और उसके स्टेप्स दिए गए हैं उसी को फॉलो करते हुए और एक इनपुट आपको दिया जाएगा और आपको बता, आपको बताना है कि इस नए वाले इनपुट का आउटपुट क्या-क्या होगा, कितने स्टेप्स में जाकर ये एंड होगा, ठीक है। ऊपर वाले से हिंट लेना है, हमेशा एक एग्जाम्पल दिया हुआ रहेगा, उसके बाद ही आपको पूछा जाएगा, समझ गए। तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि एक शिफ्टिंग होता है और एक अरेंजमेंट होता है। शिफ्टिंग में क्या होता है कि प्लेस चेंज करते हैं दो लोग, दो लोगों का प्लेस चेंज होता है, ये उसके पास आ जाता है और ये उसके पास आ जाता है, ठीक है। लेकिन अरेंजमेंट में क्या है कि कोई एक व्यक्ति किसी का प्लेस ले लेता है, तो जिसका प्लेस वो ले लेगा कोई जरूरी नहीं कि उसको इसका प्लेस मिल जाएगा, उसको कहीं और भेज दिया जाता है, ठीक है। यही डिफरेंस है शिफ्टिंग और अरेंजमेंट में। जैसे देखिए एक इनपुट दिया हुआ है, इनपुट में देखिए क्या लिखा हुआ है, इनपुट में लिखा है D E B A C, D E B A C, ये अलग-अलग लेटर हैं, ये कोई वर्ड नहीं है, डी अलग है, बी, मैं यहाँ पर आप चाहें तो कॉमा भी दे सकते हैं, D comma E comma B comma इस तरह से। तो D E B A C एक इनपुट है और इसका स्टेप्स दिया हुआ है। स्टेप नंबर वन में लिखा हुआ है E D B C A, तो क्या प्रोसेस हुआ होगा, किस तरह से E D B C A हुआ होगा, तो देखिए क्या प्रोसेस हुआ है। ये जो इनपुट में जो one two three four five letter है ना, D E B A C, तो पाँच लेटर का जो फर्स्ट और सेकंड लेटर है उनको आपस में प्लेस चेंज, एक दूसरे से एक्सचेंज हो गए हैं, प्लेस इंटरचेंज कर लिए हैं। सेकंड वाला फर्स्ट में आ गया है, फर्स्ट वाला सेकंड में आ गया, देख सकते हैं ई आ गया है सेकंड में, फर्स्ट में, और डी जो फर्स्ट में था वो आ गया सेकंड में, और लास्ट के जो दोनों हैं, लास्ट, सेकंड लास्ट और लास्ट, वो दोनों एक दूसरे से प्लेस चेंज कर लिए हैं। ये आया है उसके पास, वो आया है इसके पास, और मिडिल वाला जो बी है उसका प्लेस फिक्स्ड है। यही यही स्टेप वन में हुआ है। यानी आपको एक नया इनपुट में कुछ यदि लेटर दिया जाएगा इसी तरह से कुछ डिफरेंट लेटर, और बोला जाएगा कि इसका स्टेप वन क्या होगा, तो आप भी क्या कीजिएगा, उसी वो जो पांच लेटर दिया जाएगा, जो भी पांच लेटर आपको दिया जाएगा एक इनपुट में, नए इनपुट में, उसका फर्स्ट और सेकंड को एक्सचेंज कर दीजिए, मिडिल वाले को सेम रखिए और लास्ट के दोनों को फिर एक्सचेंज कर दीजिए, क्योंकि इसने वैसा किया है। ठीक है, स्टेप टू में देखिए क्या हुआ है। स्टेप टू में ध्यान से देखिए, A D B C E, A D, A D B C E, A D B C E. तो देखिए स्टेप वन का जो लास्ट, स्टेप वन का जो लास्ट लेटर है वो आ गया है फर्स्ट में, और स्टेप वन का जो फर्स्ट लेटर है वो चला गया है लास्ट में। ये दोनों मतलब ए और ई, ए और ई आपस में प्लेस एक्सचेंज कर लिए हैं एक दूसरे से, और बाकी जो बच गया वो एज इट इज है, D B C as it is है। मतलब स्टेप टू में क्या हुआ है, स्टेप वन के जो एलिमेंट्स हैं उसमें फर्स्ट और फिफ्थ एक दूसरे से एक्सचेंज हो गए हैं और बाकी एज इट इज है। यही स्टेप टू में हो रहा है। तो आपको भी एक नया इनपुट दिया जाएगा, तो उस इनपुट का स्टेप टू क्या होगा, तो स्टेप वन पहले निकाल लेंगे और स्टेप वन में क्या करेंगे, जो फर्स्ट और सेकंड का जो एक्सचेंज कर रहे थे, मिडिल वाला सेम रह रहा था और लास्ट के दोनों एक्सचेंज कर रहे थे, उतना करने के बाद फिर क्या करना है, स्टेप टू में लास्ट वाले को फर्स्ट में, फर्स्ट वाले को लास्ट में ले आएंगे और बाकी सब एज इट इज रहेगा। इसी तरह से स्टेप टू हो जाएगा। मतलब देख देख के बनाना है, यहाँ जैसा हो रहा है वैसे मुझे बनाना है, आप लोग और एक नया इनपुट दिया जाएगा उसमें बताना है। ठीक है, हाँ, तो इसमें आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप नंबरिंग कर दीजिए, आप D E B A shifting वाले में आप नंबरिंग कर दीजिए, डी का नाम वन दे दीजिए, ई का नाम टू दे दीजिए, बी का थ्री दे दीजिए और ए का नाम फोर दे दीजिए और सी का नाम कर दीजिए फाइव। तो स्टेप टू में हम लोग देख रहे हैं कि ए पहले है, मतलब कि फोर वाला पहले है, फोर्थ नंबर पे जो है ना वो पहले आ चुका है स्टेप टू में। तो आप भी क्या कीजिए, स्टेप, स्टेप वन आपको तब बनाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। स्टेप टू में डायरेक्ट आप क्या कीजिए, चौथे वाला जो है आप, आप भी नंबरिंग कर दीजिएगा एक नया इनपुट का, और उसका जो चौथा वाला होगा उसी को पहले ले आइएगा, क्योंकि इसमें भी चौथा वाला फोर्थ वाला पहले आया है। ठीक है, और उसके बाद डी आया है, मतलब फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला फिर सेकंड नंबर पे आया है, तो आप भी फर्स्ट वाले को फिर सेकंड में कर लीजिएगा। इस तरह से हम देख देख के बना सकते हैं। तो फिर उसके बाद स्टेप थ्री में क्या हो रहा है, स्टेप थ्री में क्या हो रहा है, फिर उसी तरह से स्टेप टू के जो एलिमेंट्स हैं उसमें फर्स्ट और सेकंड को फिर से एक्सचेंज किया जा रहा है। डी आ गया फर्स्ट में, ए आ गया सेकंड में, और ई, ई आ गया सेकंड लास्ट में, लास्ट वाला सेकंड लास्ट और सेकंड लास्ट लास्ट में आ गया, मतलब लास्ट के दोनों एक्सचेंज हो गए हैं और फर्स्ट का दोनों एक्सचेंज हो गया है, मिडिल वाला फिर सेम है। तो थर्ड में हम भी उसी तरह से करेंगे, या फिर, या फिर स्टेप वन और स्टेप टू को ना बनाकर डायरेक्ट हम थर्ड स्टेप भी बना सकते हैं एक नए इनपुट का। क्या करेंगे, डी पहले आया है, मतलब पहला वाला पहले है, तो मेरा भी जो नए इनपुट में पहला रहेगा उसको हम पहले ले आएंगे, स्टेप थ्री नाम दे देंगे। इस तरह से देख देख के बना सकते हैं। इसी को फिर चाहेंगे तो फिर कुछ एक्सचेंज कर देंगे, फिर कुछ पलट देंगे, फिर तीसरा वाला को पहला में ले आएंगे, पहला को तीसरा में, ऐसे करके एंड सो ऑन, ये चलता ही रहेगा। हम चाहेंगे तो इसको इन्फिनिटिव तक, अनंत तक इसको हम चलाते ही रहेंगे शिफ्टिंग वाले में। जब मेरा जैसा मन करेगा हम वैसा करते ही रहेंगे। तो नया जो इनपुट होगा उसमें भी सेम यही प्रोसेस फॉलो होते ही रहेगा एंड सो ऑन, चलता ही रहेगा। ठीक है, तो एग्जाम के लिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए शिफ्टिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, शिफ्टिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, अरेंजमेंट। आज का क्लास देखा जाए तो अभी तक तो शुरू हुआ ही नहीं है। अरेंजमेंट जब बनाएंगे तब फिर मज़ा आएगा, तब मैन मशीन इनपुट में हम लोग उतरेंगे। ठीक है, तो चलिए जल्दी से हम लोग देखते हैं, जल्दी से हम लोग देखते हैं अरेंजमेंट के क्वेश्चन को। हाँ, अरेंजमेंट का क्वेश्चन कैसे होता है। जैसे देखिए, एक इनपुट दिया हुआ है D E B A C, फिर उसी तरह का D E B A C, और स्टेप वन में क्या है, स्टेप वन में ए, स्टेप वन में है A D E B C, A D E B C. तो ध्यान से देखिए कि इस इनपुट जो हमारा था, ठीक है, उसका जो पहला आउटपुट है स्टेप वन, वो उसको लिखा गया है A D E B C. तो क्या चेंजेज है इनपुट और स्टेप वन में, क्या चेंजेज है, ध्यान से देखिए। क्या इनपुट में जो लिखा है सेम वही स्टेप वन में भी है? नहीं, स्टेप वन में सेम वैसा नहीं है। यदि वैसा सेम रहता तो इसका नाम स्टेप वन नहीं होता। किसी भी स्टेप का नाम स्टेप वन क्यों होता है? क्योंकि उसमें एक काम हो चुका है, एक अरेंजमेंट हो चुका है, इसीलिए उसका नाम स्टेप वन है। किसी भी इनपुट का स्टेप, किसी भी स्टेप का स्टेप टू नाम क्यों रहता है? क्योंकि उस स्टेप में दो काम हो चुका है। किसी भी स्टेप का स्टेप थ्री नाम क्यों रहता है? क्योंकि उसमें तीसरा काम हो चुका है। दो काम होने के बाद तीसरा काम, मतलब आपकी तरफ से ये काम आपको करना है। एक स्टेप में एक काम होना ही चाहिए, इस स्टेप में एक काम होना ही चाहिए, तभी उसका नाम स्टेप वन रहेगा। ठीक है, तो चलिए ध्यान से देखिए, आप, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं, जो भी मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं वो मिनिमम मैट्रिक पास या फिर प्लस टू पास या फिर ग्रेजुएशन अभी चल रहा है या फिर ग्रेजुएशन हो गया है, ऐसे ही बच्चे होंगे जो कि मेरे इस वीडियो को देखते होंगे। तो आप ध्यान दीजिए, इनपुट में लिखा हुआ है D E B A C, तो और स्टेप वन में उसको चेंज करके, इसी को चेंज करके लिख दिया गया है A D E B C. तो क्या कारण, क्या कारण रहा होगा कि इसको ऐसा लिखा गया? क्या आप लॉजिक समझ में आया? हाँ, हम लोग को लॉजिक समझ में आ गया है। ए जो है, ए पहले आ चुका है, ए पहले आ गया है, और बाकी जितने बाकी जितने लेटर्स हैं वो अंदर चले आए हैं, ठीक है, बाकी सबको वो अंदर कर दिया है। ए पहले आ गया, ए पहले जाकर और सबको पीछे कर दिया है। कभी-कभी होता है ना, हम लोग रेलवे स्टेशन में कभी-कभी काउंटर में लाइन लगते हैं टिकट लेने के लिए, तो कभी-कभी क्या होता है कि पीछे से कोई आकर आगे सबसे काउंटर का जो, अ, फर्स्ट पहला टिकट जहाँ पर दिया जाता है, पहला टिकट ज-, जैसे मिलता है ना, ठीक है, तो फर्स्ट टिकट लेने के लिए कोई पीछे से आगे आगे आ गया और बाकी सबको बोल रहा है कि अरे चलो यार पीछे चलो ना, पीछे चलो ना तुम लोग, और वो टिकट लेके चला गया। हम लोग तो देखते ही रह गए, अरे यार क-, पीछे बैठा हुआ था, पीछे लाइन लगा हुआ था यार, और सबसे आगे जाकर और टिकट, अ, लेने लगा और हम लोग को बोल रहा है कि पीछे चलो तुम लोग सब, थोड़ा थोड़ा घिसक जाओ, घिसक जाओ, पीछे जाओ तुम लोग, है ना। तो फिर हम लोग हल-, हल्ला करने लगे कि भाई क्या बात है, क्या बात है, पीछे का एक आदमी आगे जाकर और हम लोग को बाकी को बोल रहा है कि थोड़ा तुम लोग थोड़ा अंदर चले जाओ, सब लोग पीछे चलो, पीछे चलो, और वो आगे आगे एडजस्ट हो गया है। बाद में पता चला कि जो टिकट देने वाले जो सर थे, जो भी सर बैठे हुए थे काउंटर में, जो टिकट काट रहे थे, दे रहे थे, उन्हीं का बेटा था वो, और उनको, उम, सर जी को कहीं अर्जेंट में जाना था अपने परिवार के साथ, उन लोगों को कहीं निकलना था एक दो दिन के बाद, तो इसी के लिए अपने बेटे को वो इशारा करके बुलाए थे, ठीक है, कि आगे आ जाओ तुम्हें दे दूंगा, उसके बाद बाकी लोग फिर ले लेंगे। तो ऐसा, उम, हो सकता है। फिर हम लोग बो-, फिर हम लोग बोलते हैं कि चले चले ठीक है कोई बात नहीं, अब अच्छा आपका बेटा था कोई बात नहीं, ठीक है चलेगा चलेगा। उसी तरह का, उसी तरह का ए जो है, हम लोग देख रहे हैं कि ए जो है वो सबसे आगे आ गया है स्टेप वन में, और बाकी लोगों को अंदर कर दिया है, बाकी को अंदर कर दिया है। कैसे बाकी अंदर आ गए? ए बाहर आने के बाद, ए बाहर आ गया, वहां से निकल के बाहर आ गया और बाकी सबको अंदर कर दिया। कौन कौन बच गया था? D E B C, D E B C, देखिए डी ई बी सी मतलब ए आगे आ गया, बाकी सबको इधर कर दिया है, ठीक है। चलिए अब स्टेप टू में क्या हो रहा है, ध्यान से देखिए स्टेप टू में क्या हो रहा है। स्टेप टू में क्या हो रहा है, स्टेप वन में जो एक जिसका सिलेक्शन हो चुका था वो एज it is अपने प्लेस पे ही है, और इसके बाद फिर जो है वो बी, अब, अब बी उठ जाता है, अब बी जो है वो फिर आगे आ जाता है ए के बगल में, ठीक है, ए के बगल में अब बी आ गया और बाकी सबको फिर वो अंदर कर दिया। देखिए ए आया था, ए आया था इसमें, अब, अब ए, ए के आने के बाद अब बी भी आ गया है सेकंड नंबर पे और बाकी सबको अंदर कर दिया, डी ई सी, देखिए डी ई सी। फिर उसके बाद तीसरा में क्या हो रहा है, ए अपने प्लेस पे तो था ही, बी अपने प्लेस पे तो एज it is है, मतलब जो जहां पर सेलेक्टेड थे एक बार वो अपना प्लेस अपना वहीं पर रख रहे हैं। और इसके बाद अब सी, सी अब उठ के वहां से आता है और आगे आ जाता है ए और बी के बगल में, सी आगे आ गया। फिर उसके बाद डी और ई को थोड़ा सा बोल रहा है कि थोड़ा अंदर चलो ना यार, थोड़ा उधर चलो, ठीक है। चलिए तो ए बी सी, अब उसके बाद डी और ई आ गया। अब हम लोग उसी तरह से स्टेप फोर में यदि देखेंगे कि ए अपने, ए तो आ, ए सेलेक्टेड था, बी भी तो आ ही चुका था, सी को तो अभी अभी हम लोग लिए थे। अब इसके बाद किसका नंबर है, तो अब इसके बाद डी का नंबर है, अब इसके बाद डी का नंबर है। तो लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि जब ए बी और सी को हम लोगों ने लाया तो बाय डिफॉल्ट डी अपने आप अरेंज हो गया सी के बगल में, हमने नहीं लाया।
बचा हुआ था डी और बचा हुआ ई है, जो जैसे बचे रहते हैं ना एज it is वैसे उतरते हैं। तो बाय डिफॉल्ट डी बचा था, फिर उसके बाद ई बचा हुआ है, तो डी को उतारे और ई को उतारे, तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सी के जस्ट बाद डी होता है और डी ऑटो अरेंज हो गया है। डी यदि इधर रहता, डी यदि यहाँ पर रहता और ई यहाँ, तो हम लोग को स्टेप फोर और एक लेना पड़ता और डी को फिर लाना पड़ता और ई को फिर अंदर कर देते। लेकिन यहाँ पर स्टेप टू के बाद स्टेप थ्री में जैसे ही सी को लिए तो डी भी और ई भी अपने आप अरेंज हो गया है, यानी यहाँ पर ऑटो अरेंज केस हुआ है। यदि ऑटो अरेंज केस नहीं रहता तो स्टेप फोर भी लेना पड़ता। अच्छा ठीक है, हो सकता है, अच्छा और एक बात है, आप लोग हो सकता है बोलिएगा सर पहले ए ही क्यों आया, पहले उसके बाद फिर ए के बाद बी क्यों आया, बी के बाद सी ही क्यों आया, ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है। तो राइटर ने ये एक एग्जाम्पल दिया है, एग्जामिनर ने ये एक एग्जाम्पल लिया है, ये एक एग्जाम्पल लिया है, इस इसके इनपुट और उसके स्टेप्स को आपको समझना था। फिर इसके बाद एक नया इनपुट दिया जाएगा जिसको कि आपको सॉल्व करना है। तो इसमें पैटर्न क्या चल रहा है, इसमें पैटर्न चल रहा है ए टू जेड अल्फाबेट जितने भी हैं सबको A to Z increasing order में सजाया जा रहा है, ठीक है, सबको अरेंज किया जा रहा है। कैसा अरेंजमेंट चल रहा है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट का इंक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्शनरी ऑर्डर में, पहले ए फिर बी फिर सी फिर डी फिर ई। देखिए लास्ट स्टेप को देखिएगा तो बहुत अच्छा लगेगा, पूरा अरेंज्ड रहेगा। मैंने इससे पहले आप लोगों को नोट में अभी बताया था कि कोशिश कीजिएगा कि किसी भी इनपुट का, किसी भी इनपुट का लास्ट स्टेप को देखिए आपको क्लू मिलेगा। जैसे यहाँ लिखा हुआ है D E B A C और लास्ट स्टेप को यदि हम डायरेक्ट देखते हैं तो A B C D E लिखा हुआ है, यानी अल्फ़ाबेटिकली अरेंज किया जा रहा है। स्टेप वन में ए आया था और बाकी सबको अंदर कर दिए, फिर स्टेप टू में ए के बाद बी को भी ले लिए हैं, बाकी सबको अंदर कर दिए, फिर स्टेप थ्री में ए बी के बाद फिर सी को भी ले आए हैं, अल्फ़ाबेटिकली मुझे अरेंज करना है, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सी को लाएं, बाकी सबको अंदर कर दिए। तो बाकी सबको जैसे ही अंदर किए तो बाय डिफॉल्ट सी के बाद डी अपने आप अरेंज हो गया, यानी यहाँ पर ऑटो अरेंज हो गया। नहीं ऑटो अरेंज होता तो स्टेप फोर भी लेना पड़ता, ठीक है। तो इसमें क्या पैटर्न चल रहा है, A to Z, A to Z step wise arrange किया जा रहा है, A to Z step wise arrange किया जा रहा है। लेकिन हाँ, कैसे मुझे एग्जाम में पता चलेगा कि ऑटो अरेंज केस आ सकता है? जैसे किसी को नहीं पता है तो मिस्टेक से हो सकता है कि वो ध्यान ना दे ऑटो अरेंज और फिर स्टेप फोर भी बना दे A B C D E ऐसे करके, ठीक है। तो देखिए कैसे पता चलेगा, जब, जब कभी, जब कभी किसी भी स्टेप में, जब कभी किसी भी स्टेप में कोई एक एलिमेंट है जिसका प्लेस, जिसका प्लेस फिक्स रहे, ठीक है, जब कभी किसी भी स्टेप में कोई एक एलिमेंट हो जिसका सिलेक्शन, जिसका सबसे पहले जिसको सेलेक्ट किया गया है, इस इनपुट का जो पहला स्टेप है, पहला स्टेप का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, तो स्टेप वन का फर्स्ट एलिमेंट है, मैं एलिमेंट बोल रहा हूँ, अल्फ़ाबेट या फिर नंबर या कुछ भी एग्जाम में रह सकता है या वर्ड भी रह सकता है, इसीलिए कोई जरूरी नहीं कि यहाँ पर ए ही रहेगा, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है एग्जाम में। तो इनपुट का जो पहला स्टेप है उसमें सबसे पहला एलिमेंट क्या आया है, तो ए आया है। तो पहला जो एलिमेंट आएगा उसको देखेगा कि क्या वो हर एक स्टेप में उसका प्लेस फिक्स्ड है या फिर उसका भी प्लेस बार बार फिर चेंज भी हो रहा है, ठीक है, उसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इसका प्लेस हम लोग देख रहे हैं कि फिक्स है। ए का सिलेक्शन स्टेप वन में सबसे पहले हुआ था, ठीक है, क्योंकि इन अल्फाबेटिकली सबसे छोटा ए है तो ए का सिलेक्शन सबसे पहले हुआ था, लेकिन ए का प्लेस कभी-कभी चेंज भी होते ही रहता है और नया वाला जो बी आएगा वो फिर बाहर आ जाता है और ए को अंदर कर देता है, वैसा भी केस आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर वैसा नहीं है, यहाँ पर ए का प्लेस फिक्स्ड है, ए का प्लेस, ए का प्लेस फिक्स्ड है, फिक्स्ड, ठीक है, ए का प्लेस फिक्स्ड है, फिक्स्ड है। तो यदि किसी एलिमेंट का प्लेस यदि फिक्स रहेगा, जब आपको एक एग्जाम्पल एग्जाम में दिया जाएगा, एक इनपुट और उसके स्टेप्स दिए जाएँगे और एक नया इनपुट दिया जाएगा, उसको आपको सॉल्व करना है according to this pattern, this logic, ठीक है। You will, you will have to follow all the logic and patterns of the above input, input and its step. तो एक नए इनपुट को उसी तरह से सॉल्व करना है। तो आप अपना एग्जाम्पल जो आपको एग्जाम में दिया जाएगा उस एग्जाम्पल में जल्दी से आप देखिएगा कि जो स्टेप वन का जो पहला एलिमेंट है क्या उसका प्लेस फिक्स्ड है या फिर उसका प्लेस बार बार चेंज हो रहा है, इस तरह वी शेप में आ रहा है क्या, इस तरह से आ रहा है, ठीक है। तो इसमें प्लेस फिक्स्ड है, फिक्स्ड है इसका मतलब क्या हुआ, फिक्स्ड है इसका मतलब हुआ कि ऑटो अरेंज केस कहीं पर भी आ सकता है, कहीं पर भी ऑटो अरेंज के, केस आ सकता है, बहुत केयरफुली सॉल्व करना पड़ेगा, बहुत केयरफुली देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है ऑटो अरेंज केस का, ये एग्जाम्पल है ऑटो अरेंज, मतलब अपने आप जो अरेंज हो जाते हैं कुछ एलिमेंट वो कहीं ना कहीं पर जरूर आएँगे, आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। Auto arrange case, auto arrange case, ठीक है। चलिए अब, अब हम लोग अरेंजमेंट का ही दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल में देखिए कि इनपुट दिया हुआ है और इनपुट का जो एलिमेंट है वो सेम है जो पहले वाले इनपुट के जैसा, D E B A C, D E B A C. इस बार देखिए, इस बार राइटर ने, एग्जामिनर ने स्टेप वन भी दे दिया है, स्टेप फाइव तक दिया है, ठीक है। ये स्टेप थ्री तक था और ये स्टेप फाइव तक है। अब आपको लॉजिक इसमें समझना है कि क्या लॉजिक चल रहा है। देखिए इसमें भी सबसे पहले ए आया है, सबसे पहले ए आ चुका है। आप, आप क्या कीजिएगा, ए को लाने के बाद ए को यहाँ पर टिक लगा दीजिए, ए को टिक लगा दीजिए, ताकि जैसे देखिए ए को सबसे पहले ए को लाया गया है तो ए को हम लोग टिक लगा दिए, ए को हम लोग टिक लगा दिए ताकि याद रहेगा कि ए का सिलेक्शन हो चुका है। बाकी सबको एज it is note कर देना है, सब लोग अंदर चले जाएँगे, डी ई बी और सी, बी ए तो पहले हो चुका था। अब स्टेप टू में हम लोग देख रहे हैं ए को एज it is note करते थे, फिर ए के बाद बी लेते थे, यदि इंक्रीजिंग ऑर्डर लेना है तो, यदि इंक्रीजिंग लेना है तो। लेकिन यहाँ पर वैसा नहीं हो रहा, ये थोड़ा सा चेंज लग रहा है। इसमें स्टेप वन में सबसे पहले ए का सिलेक्शन हुआ था और ए बाहर आया, बाकी सबको अंदर कर दिया। और स्टेप टू में ए, स्टेप टू में बी बाहर आ गया है, स्टेप टू में बी बाहर आ चुका है, स्टेप टू में सबसे आगे बी आ गया है और बी आ चुका है। और यहाँ जो सबसे पहले ए आया था इसके जस्ट, अच्छा हाँ हाँ समझ में आ रहा है, बी जो है ना उसका सिलेक्शन हो रहा है और वो, वो आगे आ जा रहा है, बाकी को अंदर कर दे रहा है।
बी आगे आ गया है स्टेप वन के आगे में, स्टेप वन के जितने एलिमेंट्स थे उनके सबसे आगे बी आ गया है और बाकी सबको शिफ्ट अंदर कर दिया है, ठीक है। बी बाहर आ गया, बाकी सबको अंदर कर दिया। स्टेप वन में ए आया था और स्टेप टू में ए को हम लोग इससे पहले देखते थे कि यहाँ पर ए का प्लेस फिक्स था और बाकी जो एलिमेंट सेलेक्ट करते थे ए के बाद फिर ए के बाद ए को यहाँ टिक लगाए, यहाँ लिए, फिर ए के बाद फिर बी को टिक लगाए, बी को यहाँ ले आए, ए बी ए और बी के बाद फिर हम लोग क्या किए, सी को फिर टिक लगा दिए और सी को फिर यहाँ ले आए, बाकी सबको एज it टिक लगाने से क्या होता है, उससे याद रहता है कि इसका इसका सिलेक्शन हो चुका है, बाकी जो बचे हैं उसी को उतारना है देख देख कर, ठीक है। लेकिन ये सब लॉन्ग मेथड है, आगे अभी देखिएगा शॉर्ट ट्रिक आप लोग देखिएगा, आगे अभी शॉर्ट ट्रिक देखिएगा, ठीक है। तो ए आगे आ गया है, बाकी सबको हम लोग एज इट इज लिख दिए हैं, पीछे हम लोग शिफ्ट करके लिख दिए हैं, ठीक है, उसको अंदर कर दिए। ए के बाद क्या हो रहा है, बी बाहर आ गया है, बी बाहर आ गया है और ए को फिर अंदर कर दिया है, जो पहले बाहर में था अब वो अंदर आ गया है, ठीक है। जैसे हम लोग कभी-कभी होता है ना, मम्मी पापा के साथ कहीं हम लोग पिकनिक में कहीं घूमने के लिए जाते हैं, सपोज बस से या ट्रेन से जा रहे हैं, तो हम लोग बोलते हैं ना कि पापा छोटी उतना देर से बाहर खिड़की की तरफ बैठी हुई थी आधा घंटा से, हमको भी थोड़ा देर हमको खिड़की की तरफ बैठना है। तो फिर हम लोग फिर खिड़की की तरफ चले जाते थे और छोटी को बोलते थे चल छोटी हट तो तुम यहाँ से, चल उधर उधर खिसको तो उधर खिसको, अब हम रहेंगे। फिर कुछ देर के बाद क्या होता था, बड़े भैया फिर आते थे और वो फिर खिड़की की तरफ आ जाते थे, फिर हम दोनों को, छोटी को और हमको, हम दोनों को फिर अंदर कर देते थे, तो बहुत ख़राब लगता था, है ना, समझ गई। तो ये एक एग्जाम्पल है, ये एक एग्जाम्पल है। उसी तरह से यहाँ पर हो रहा है, उसी तरह से यहाँ पर हो रहा है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें क्या है, जो एक बार खिड़की की तरफ बैठा हुआ था ट्रेन में या बस में, एक बार जो अपना सीट लिया उठता ही नहीं है, उठता ही नहीं है, ठीक है। बार बार बोलता है कि हमको वॉमिटिंग लगता है तो हम ही रहेंगे खिड़की के तरफ, ठीक है। तो हम लोग बोलते हैं अच्छा ठीक है रहने दो, अब बोलते हैं तुम तो फिक्स ही कर लिया है अपना प्लेस। तो ए सबसे पहले बाहर में था और बाकी को फिर हम लोग एज इट इज फिर उधर कर दिए, पीछे कर दिए। फिर ए के बाद फिर उसके बगल में बी आ गया, ए के बगल खिड़की के, के तरफ ए था, उसके बगल में बी आके बैठ गया है। बाकी लोग थोड़ा सा बोल रहे हैं कि थोड़ा किसको ना तुम लोग। फिर ए के बगल में बी था और बी के बगल में फिर सी कहीं से उठ के आ गया है और फिर बाकी लोग को बोल रहे हैं कि थोड़ा तुम लोग अंदर चलो ना। तो फिर ये लोग बोल भी रहा है तुम लोग कैसे बैठता है, तुम लोग तो लग रहा है ऐसा बैठ रहा है जैसे लग रहा है कि ए बी सी डी सजा रहा है तुम लोग। तो फिर ये लोग बोल रहे हैं हाँ हाँ हम लोग तो वही कर रहे हैं, इंस्ट्रक्शन हम लोग को वही मिला है, हम लोग को इंस्ट्रक्शन वही मिला है कि जो भी स्टेप्स हैं उनको अल्फ़ाबेटिकली अरेंज करना है, ठीक है। तो इसी तरह से ये लोग कर रहे हैं। तब डी बोल रहा है, तब डी बोल रहा है चलो अच्छा हुआ हमको प्लेस हमको चेंज नहीं करना पड़ा, तुम्हारे बगल में तो मुझे ही आना चाहिए था। ई को बता रहा है कि मेरा तो अच्छा हो गया है, हम ही तुमसे पहले रहेंगे क्योंकि मैं तुमसे पहले आता हूँ, तो मेरा हम मुझे ये लोग तो उठ उठ के अपना अपना प्लेस चेंज कर रहे थे, डी को चेंज नहीं करना पड़ेगा, बाय डिफ़ॉल्ट सी के बगल में डी ही आता है और डी ही हो गया है, और उसके बगल में डी के बाद ई होता है तो ई भी एज इट इज है, मतलब यहाँ पर ऑटो अरेंज हुआ है, ठीक है, तीसरे स्टेप में ऑटो अरेंज हुआ है। लेकिन यहाँ पर इस यहाँ पर देखिए फिर अब ए और बी और ए सबसे पहले आया था, बाकी को अंदर कर दिया, फिर ए, फिर बी बाहर आ गया, ए को और डी ई सी को अंदर कर दिया। अब फिर तीसरा में क्या हो रहा है, सी बाहर आ गया, मतलब एक तरह से जेलस चल रहा है कि अरे अब अब हम रहेंगे थोड़ा देर खिड़की की तरफ, ठीक है। अब सी बाहर आ गया, सी बाहर अब आ गया और बी और ए को अंदर कर दिया। बी आया था, ए को अंदर कर दिया था, अब सी आया और बी और ए को अंदर कर दिया, सी आया और बी और ए को अंदर कर दिया। अब सी यहाँ पर हीरो बन रहा था तो क्या हो गया, अब डी उठ के आ गया और डी आया और सी बी और ए को बोला चल तू अंदर चल, तो अंदर चल, ठीक है, तो डी सबको अंदर कर दिया। अब उसके बाद फिर थोड़ी देर के बाद डी हीरो बन रहा था तो अब ई आ गया, ई ई बोल रहा है कि सबसे बड़े तो यहाँ पर हम है ना, हम बताते हैं, ठीक है। ई बाहर आ गया और ई बाहर आने के बाद फिर ई बाहर के तरफ खिड़की की तरफ आ गया, सबसे आगे आ गया और बाकी को बोला चल चल तुम लोग उधर शिफ्ट हो तो चलो उधर तुम लोग हटो, हम रहेंगे सबसे आगे में। तो फिर ये लोग फिर अपोज करने लगे कि तो ऐसा ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, सबका प्लेस तो बार बार चेंज होते जा रहा है। तो फिर ये लोग बोल रहे हैं, फिर इसमें से कोई बता रहा है, ठीक है, कि नहीं हम लोग को ना सर, हम लोग को यही इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि हम लोग को इसी तरह से बैठना है, और, और ये जो, ये जो अरेंजमेंट हो रहा है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही हो रहा है। सबसे छोटा जो था अल्फाबेटिकली ए, पहले ए को ही चूज किया गया, फिर ए के बाद बी को लिया गया, बी के बाद सी को लिया गया है, सी के बाद डी को लिया गया है, डी के बाद ई को लिया गया है। लेकिन बैठना कैसे है, अपना अपना प्लेस चेंज होते ही जाना है। अभी अभी जिसका सिलेक्शन होगा वो बाहर आ जाएगा, बाकी लोग अंदर चले जाएंगे। अभी अभी जिसका सिलेक्शन होगा वो बाहर आ जाएगा, बाकी लोग अंदर चले जाएंगे। अभी अभी जिसका सिलेक्शन होगा वो बाहर आ जाएगा, बाकी लोग अंदर चले जाएंगे। तो ऐसा करने से एक दिक्कत हो जाएगा। दिक्कत मतलब कि एक इसमें से कुछ नया चीज देखने को क्या मिलेगा कि जिस जो सबसे पहले जिसका सिलेक्शन हुआ था, जिसका सिलेक्शन सबसे पहले हुआ था, ठीक है ना, हम लोग देख रहे हैं कि उसका प्लेस चेंज हो जा रहा है, वो सबसे आगे था तो अब सबसे पीछे चला जाएगा। जैसे ए, ए का सिलेक्शन सबसे पहले हुआ था, लेकिन बेचारा ए सबसे लास्ट में चला जाता है, सबसे लास्ट पहुंच जाता है। देखिए देखिए ए सबसे लास्ट में चला गया। यहां पर देखिए, यहां पर ए का प्लेस फिक्स्ड है, फिक्स्ड है, लेकिन यहां ए का प्लेस चेंज हो चुका है। यहां ए पहले नंबर पे था, फिर यहां दूसरे में आ गया, पांचवा स्टेप में पांचवें में आ गया है, ठीक है। तो इसमें प्लेस चेंज हो रहा है, प्लेस चेंज हो रहा है, प्लेस चेंज, प्लेस चेंज, ठीक है, प्लेस चेंज हो रहा है। तो क्या इसमें भी कभी ऑटो अरेंज आता है क्या? नहीं। याद रखना है स्टूडेंट्स, याद रखिएगा, इसमें कभी भी प्लेस, इसमें कभी भी ऑटो अरेंज केस नहीं आएगा। तो जब प्लेस चेंज होगा किसी भी हाँ, किसी भी इनपुट का स्टेप वन का पहला एलिमेंट को देखेगा कि उसका प्लेस फिक्स्ड है, उसका प्लेस फिक्स्ड है या प्लेस चेंज हो रहा है। यदि प्लेस फिक्स्ड है मतलब कि थोड़ा टफ क्वेश्चन है, ऑटो अरेंज केस कहीं पर भी आ सकता है। लेकिन यदि प्लेस चेंज हो रहा है मतलब इस ऐसा क्वेश्चन को जरूर बनाइएगा, ये ज़्यादा ईजी रहता है, ठीक है। ये नन ऑटो अरेंज केस है, नन ऑटो अरेंज केस मतलब ऑटो अरेंज इसमें नहीं होगा, ऑटो अरेंज होगा ही नहीं। Non auto arrange, non auto arrange case, non auto arrange case, ठीक है। और ये ऑटो अरेंज केस, जब प्लेस फिक्स्ड रहेगा तो ऑटो अरेंज और प्लेस चेंज रहेगा नन ऑटो अरेंज। अच्छा, अब दोनों में एक और एक, दोनों में कुछ एक डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? जो नन ऑटो अरेंज केस वाले, प्लेस चेंज वाले में, प्लेस चेंज वाले में जितने इनपुट में जितने एलिमेंट रहते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, उतना ही टोटल स्टेप जाता है, ठीक है। तो इसका सेकंड वाले का, सेकंड वाले इनपुट का जो एग्जांपल दिया गया है इसको देखकर आपको समझना है और अकॉर्डिंग टू this logic और पैटर्न आपको और एक इनपुट दिया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा बताइए कि कितने स्टेप में ये तैयार हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो उसमें जितना एलिमेंट रहेगा ना उतना ही बता दीजिएगा, क्योंकि प्लेस चेंज वाले में जितना एलिमेंट रहता है उतने ही स्टेप में कंप्लीट होता है वो। लेकिन, लेकिन फिक्स्ड वाले में यदि पाँच एलिमेंट है तो तीन में भी अरेंज हो सकता है फाइनल अरेंजमेंट, या तो दो में ही हो सकता है, या तो चार में हो जाएगा। मतलब पाँच है तो पाँच नहीं लगेगा, उससे कम ही रहेगा। पाँच है तो मैक्सिमम चार तक में अरेंज हो जाएगा, दस है तो मैक्सिमम नौ स्टेप तक जाते जाते कंप्लीट हो ही जाएगा। मैक्सिमम नौ, आठ में भी हो सकता है, सात में भी हो सकता है, पाँच स्टेप में भी कंप्लीट हो सकता है, क्योंकि बार बार auto arrange auto by default अपने आप सेट हो जाता है ना, ठीक है। ऑटो अरेंज होने होने के कारण जल्दी खत्म हो जाते हैं, लेकिन इसमें कभी ऑटो अरेंज होता ही नहीं है। तो सबको एक एक बार खिड़की के तरफ आने का मौका मिलेगा, एक बार ए को मौका मिलेगा, फिर एक बार बी को मौका मिलेगा, एक बार सी को मौका मिलेगा। तो जितने एलिमेंट्स हैं, दस हैं तो दस ही स्टेप जाएगा, पंद्रह है तो पंद्रह एलिमेंट, सात है तो सात एलिमेंट जाएगा, ठीक है। ये आप लोगों ने देखा होगा। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं ध्यान से। तो इससे पहले मैंने जितना भी आप लोग को बताया मशीन इनपुट में, उसको आप लोग ध्यान से देखे होंगे और समझे होंगे। अब चलिए हम लोग आ, आ, आगे अब बढ़ते हैं, आगे और कुछ एग्जाम्पल है। देखिए अरेंजमेंट का ही एग्जाम्पल है। एक इनपुट दिया हुआ है D E B S C, एक इनपुट दिया हुआ है D E B S C. Exam में आपको हिंट भी दिया जाएगा कि कैसे आपको अरेंज करना है, ठीक है। तो हिंट है कि अरेंज कैसे करना है, arrange A to Z step wise, step wise अलग अलग स्टेप वाइज इसको अरेंज करना है और ए टू जेड में अरेंज करना है। पहले ए वाले को लेंगे, फिर बी वाले को लेंगे, फिर सी वाले को, फिर डी वाले को, ठीक है। Auto arrange case, auto arrange case क्या होता है? जो भी एलिमेंट जिसका सिलेक्शन एक बार हो जाएगा वो बार बार हमेशा फिक्स्ड उसका प्लेस रहेगा, उसी को मैं ऑटो अरेंज बोल रहा हूं। तो इससे पहले, इससे पहले मैं बता चुका हूं आप लोगों को कि ऑटो अरेंज क्या होता है, नन ऑटो अरेंज क्या होता है, उसको पहले ठीक से समझिए, फिर आप यहां तक पहुंचिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग को इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि ए टू जेड में अरेंज करना है और ऑटो अरेंज केस रहेगा और स्टेप वाइज करना है, ठीक है। तो लॉन्ग मेथड से अभी पहले देख लेते हैं, लॉन्ग मेथड से इसको देखते हैं और इसी को शॉर्ट ट्रिक से देखेंगे। दोनों सेम है, दोनों अरेंजमेंट का ही एग्जाम्पल है। ये देखिए एक इनपुट है, इसको लॉन्ग मेथड से मैं बना के दिखा देता हूं और सेम सेम यही लॉजिक। देखिए अरेंज कर, हिंट क्या है, अरेंज करना है A to Z step wise auto arrange case, और इसमें भी हिंट है, अरेंज करना है A to Z step wise auto arrange case, ठीक है। मतलब एक बार जिसका सिलेक्शन हो चुका वो हमेशा बाहर ही रहेगा। दोनों सेम क्वेश्चन है, मतलब सेम टाइप का एग्जाम्पल है, एक ही तरह से सॉल्व करना, पैटर्न दोनों का सेम है, लेकिन इसको मैं लॉन्ग मेथड से बनाऊंगा, इसको शॉर्ट ट्रिक से बनाऊंगा। एग्जाम में आपको शॉर्ट ट्रिक यूज करना है, ठीक है। तो देखिए लॉन्ग मेथड से इसको हम बनाते हैं। लॉन्ग मेथड से जब हम बनाएंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि पहला step, step one, step wise बोला गया है तो स्टेप वन ले लेते हैं, स्टेप वन ले लेते हैं, ठीक है। तो स्टेप वन, तो स्टेप वन, हाँ स्टेप वन, स्टेप वन में क्या बोला गया है, ए टू जेड लेना है, ए टू जेड लेना है। तो इसमें देखिए सबसे छोटा कौन है, ए टू जेड लेंगे तो सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, तो ए, ए सबसे छोटा है, ए सबसे छोटा है, तो ए को बाहर ले आएंगे, ए बाहर आ जाएगा स्टेप वन में, ए बाहर आ गया स्टेप वन में, ए बाहर आ गया, बाकी सबको अंदर कर देगा वो, ठीक है। तो बाकी सबको इनपुट में, इनपुट में देखिए कि बाकी अब क्या क्या बचा, तो डी जो नहीं टिक लगा उसको देख देख के उतार दीजिए, तो डी को उतार देंगे, फिर ई उतर जाएगा, फिर बी उतर जाएगा, फिर सी उतर जाएगा। ए तो हो चुका था, ठीक है। स्टे-, किसी स्टेप का नाम स्टेप वन क्यों रहता है, क्योंकि उसमें एक काम हो चुका होता है। एक काम ये हुआ है कि ए सबसे छोटा था वो बाहर आ चुका है, बाकी को अंदर कर, कर दिया है उसने, तो यही काम हुआ है स्टेप वन में। हर एक स्टेप में एक काम होना चाहिए। चलिए अब स्टेप टू देखते हैं। स्टेप टू, स्टेप टू में अब क्या काम होगा, स्टेप टू, हाँ स्टेप टू में अब क्या करना है, इन यहाँ बोला गया, इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि ए टू जेड, तो ए से बड़ा कौन है, तो बी है, तो ए से बड़ा बी है, तो अब बी को टिक लगा दिए। अब ए अपने प्लेस पे फिक्स रहेगा और ए के बाद बी आ जाएगा। अब बी का नंबर है, बाकी सबको एज it is देख देख के उतार देंगे। डी, डी नोट कर देंगे, फिर ई को नोट कर देंगे, फिर सी को नोट कर देंगे। चलिए अब तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप में क्या करेंगे, ए का सिलेक्शन हो चुका, इस स्टेप थ्री में हम लोग क्या करते हैं, जिसका इसका सिलेक्शन हो चुका है पहले उसको नोट कर लेते हैं। तो ए का सिलेक्शन हो चुका था, बी का सिलेक्शन हो चुका था। अब स्टेप थ्री में हम लोग को किसका नंबर है, अब सी का नंबर है, तो सी को टिक लगा दीजिए, फिर सी को बाहर में लिख देंगे यहाँ पर ए और बी के बाद, और बाकी सबको एज it is देख देख के उतार दीजिए, डी और फिर ई को हम लोग उतार दिए। अब चलिए अब स्टेप फोर में क्या करेंगे, ए का सिलेक्शन हो चुका था, बी का सिलेक्शन हो चुका था और सी का सिलेक्शन हो चुका था स्टेप थ्री में। अब स्टेप फोर में हम लोग को क्या लाना चाहिए था, अब स्टेप फोर में हम लोग को डी को लाना चाहिए था, लेकिन हम लोग देख रहे हैं, हम लोग क्या देख रहे हैं कि स्टेप, स्टेप थ्री में ए बी और सी तो आ गया, स्टेप वन में ए को हम लोग लाए थे, स्टेप टू में ए और बी आया था, और स्टेप थ्री में ए और बी के बाद सी को लाए थे।
स्टेप फोर में ए बी सी के बाद डी को लाना चाहिए था, लेकिन बाय डिफॉल्ट देख रहे हैं कि सी के बाद ऑटो अरेंज हो गया है डी, मतलब बाय डिफॉल्ट सी के बाद डी ही अपने आप अरेंज हो चुका है और, और लास्ट में तो ई बचता ही है डी के बाद, मतलब कि चौथा स्टेप हम लोग को लेना नहीं पड़ा। लेकिन यदि डी होता इधर कहीं और डी इधर कहीं होता और ई इधर कहीं रहता, ठीक है, तो यानी और एक स्टेप लेना पड़ता। तो यहाँ पर ऑटो अरेंज केस आ गया है, यहाँ पर ऑटो अरेंज केस हो गया है, ऑटो अरेंज हो चुका है। कैसे पता चलेगा कि ऑटो अरेंज आ सकता है, ठीक है, कैसे, सपोज मुझे पहले से पता रहे तो मैं थोड़ा अलर्ट रहूंगा कि मेरे से मिस्टेक हो सकता है, तो कैसे पता चलेगा? तो स्टेप वन का जो पहला एलिमेंट है उसका प्लेस यदि फिक्स रहेगा हर एक स्टेप में, यानी कहीं ना कहीं पर auto arrange case, auto arrange case आएगा ही, लास्ट खत्म होते होते कहीं ना कहीं पर आ ही जाएगा। किस स्टेप में ऑटो अरेंज आएगा नहीं पता, लेकिन कभी ना कभी तो आ जाएगा, उसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये एक दो तीन चार पांच एलिमेंट हैं, तो मैक्सिमम चार तक में कंप्लीट ही हो जाएगा, मैक्सिमम चार, दो में भी हो सकता है, तीन में भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए, तो इसमें आपको पूछा जाएगा कि how many steps will be required to complete this arrangement, ठीक है। तो थ्री हम लोग, हम लोग का आंसर क्या होगा हमारा, three steps will be required to complete this arrangement. इस अरेंजमेंट को पूरा करने के लिए अकॉर्डिंग टू this logic और pattern, three steps will be required to complete this arrangement. तो ये इनपुट हो गया और ये सब आउटपुट है, मतलब आउटपुट में तीन स्टेप्स में, यही तीनों स्टेप्स एक तरह से आउटपुट है। चलिए, अब मैंने यहाँ पर आप लोगों को समझा दिया, अब आप लोग को यहाँ पर सॉल्व करना है, सॉल्व करना है, लेकिन मुझे लग रहा है शायद आप लोगों से नहीं हो पाएगा, क्योंकि लॉन्ग मेथड से तो आप बना लीजिएगा, लॉन्ग मेथड से तो आप बना लेंगे। जैसे इसमें भी बोला गया हिंट है, अरेंज करना है A to Z step wise auto arrange के, तो स्टेप वन लिखेंगे इसी तरह का स्टेप वन, तो स्टेप वन लिखेंगे और ए टू जेड लेना है तो किसको ले लेंगे, तो एफ डिक्शनरी ऑर्डर में लेना है, ए वाला वर्ड, फिर बी वाला वर्ड, फिर सी वाला वर्ड, फिर डी वाला वर्ड, ऐसे लिया जाता है। तो सबसे छोटा इसमें से कौन है, तो बी है, ए वाला वर्ड तो है नहीं, तो बी वाला वर्ड, वर्ड का पहला लेटर हम लोग देखते हैं बी, बेस्ट। नस, एक इनपुट है, Naseem sir is the best reasoning faculty, ठीक है। <clears throat> तो इस एग्जाम्पल में हम लोग देख रहे हैं कि हर एक वर्ड का पहला लेटर लिया जाता है डिक्शनरी ऑर्डर, तो बी सबसे छोटा है, तो बी पहले, बेस्ट पहले आएगा। मतलब स्टेप वन में क्या करेंगे, स्टेप वन में सबसे पहले बेस्ट लिखेंगे और बाकी सबको अंदर कर देंगे। बेस्ट, बेस्ट सबसे आगे आ जाएगा, बाकी सबको अंदर कर देंगे, Naseem sir is the reasoning faculty. फिर उसके बाद स्टेप टू में, स्टेप टू में ऑटो अरेंज केस बोल रहा है, तो फिर बेस्ट ही अपने प्लेस पे रहेगा और बी के बाद फिर किसको लेना है, बी के बाद किसको लेना है, तो एफ लेना है। बी के बाद ए बी C D E F, तो एफ को ले लेंगे। बेस्ट के बाद फैकल्टी होगा, ठीक है, फैकल्टी उसके बगल में लिखेंगे, टिक लगा देंगे, ले आएंगे, बाकी सबको एज इट इज फिर अंदर कर देंगे। ये लॉन्ग मेथड है, लेकिन एग्जाम में वैसे नहीं बनाना है, एग्जाम में शॉर्ट ट्रिक यूज करना है। तो चलिए शॉर्ट ट्रिक हम लोग शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग किसको लेंगे, तो सबसे पहले ए टू जेड में लेना चाहिए था बेस्ट को। तो क्या कीजिए, बेस्ट को स्टेप वन लिख के वहां मत नोट कीजिए, वैसे में टाइम लग जाएगा। सपोज स्टेप पाँच छः सात आठ तक जाएगा तो उतना बार, उतना लंबा हम लिखेंगे बार बार, तो टाइम बहुत वेस्ट हो जाएगा ना, एग्जाम में टाइम बहुत कम रहता है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो सबसे पहले बेस्ट लेना है तो बेस्ट को नंबर वन कर देंगे, बेस्ट का नाम दे देंगे नंबर वन, मतलब बेस्ट सबसे आगे चला जाएगा और बाकी लोग अंदर आ जाएंगे। सपोज हम लोग को पूछा जाएगा कि स्टेप वन क्या होगा, which will be the first step, पहला स्टेप क्या होगा, तो हम लोग बोलेंगे step, step one will be, first step will be best, best Naseem sir is the reasoning faculty. ठीक है, ये हो गया स्टेप वन, कोई लिखना जरूरी नहीं है, जो भी पूछा जाएगा वो एज इट इज हम लोग बता देंगे, ठीक है ना। चलिए अब बी, बी से बड़ा कौन है, हम लोग को ए टू जेड लेना है। बी से बड़ा कौन है, बी से बड़ा है एफ, बी से बड़ा एफ है, ध्यान से लेकिन देखिएगा कभी कभी मिस्टेक हो जाता है। बी से बड़ा एफ है तो एफ का नाम दे दीजिए दो नंबर, दो नंबर, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना है कि ऑटो अरेंज केस यहाँ कभी भी आ सकता है, ठीक है। अच्छा और एक चीज है, ठीक है, तो देखिए और एक बात है, हम लोग को सबसे पहले इसमें बेस्ट चाहिए था, सबसे पहला वर्ड हम लोग को बेस्ट चाहिए था, तो क्या बेस्ट पहले से ही सबसे आगे था क्या? कभी-कभी होता है कि मुझे जो, मुझे जो चाहिए लेना था वो सबसे पहले आगे ही है बाय डिफॉल्ट, तो वहां पर फिर उसका नाम वन नहीं होगा, तब उसका नाम जीरो दे दीजिएगा, ठीक है। फिर जीरो, फिर, फिर से जीरो के बाद फिर से यदि ऑटो अरेंज रहेगा तो जीरो का ए, जीरो का बी, यदि वन के बाद यदि ऑटो अरेंज है तो वन का ए हो जाएगा, टू नहीं होगा, ठीक है। तो बेस्ट हम लोग को सबसे पहले चाहिए था, तो बेस्ट क्या सबसे आगे में पहले से था क्या? नहीं, पहले से तो आगे नहीं था, मुझे आगे ले जाना पड़ेगा, इसलिए इसका नाम वन हो जाएगा। फिर बेस्ट के बाद मुझे फैकल्टी चाहिए, तो क्या, क्या बेस्ट के, बेस्ट के बाद, बेस्ट के बाद आगे से जब इधर से हम देखेंगे तो क्या उसके बाद फैकल्टी ही नजर आ रहा था क्या? नहीं, बेस्ट लेने के बाद इधर से तो नसीम है, सर है, ईज है, फैकल्टी तो नहीं है। मुझे फैकल्टी को ले जाना पड़ेगा बेस्ट के बगल में, मुझे एक काम करना पड़ रहा है, इसलिए इसका नाम दो नंबर हो गया, ठीक है। तो बेस्ट हो गया, फैकल्टी हो गया। अब इसके बाद किसको लेंगे, तो अब इसके बाद होना चाहिए था I, F G H I, ठीक है। तो क्या इज जो है, इज पहले से ही सबसे आगे दिख रहा है क्या? पहले से आगे दिख रहा है क्या? नहीं नहीं, पहले से तो आगे नहीं है, पहले से तो नसीम है, सर है। तो इज को यानी हम लोग को लाना पड़ेगा, इज को हम लोग को लाना पड़ेगा। तो इज का नाम दे देंगे तीन नंबर, इज का नाम दे देंगे तीन नंबर, ठीक है, तीन नंबर हो गया।
यानी हम लोग को पूछा जाएगा कि स्टेप थ्री कौन सा होगा, तो हम लोग बोलेंगे कि step three will be best faculty is is, और इसके बाद फिर बाकी को बोल देंगे Naseem sir the reasoning. ये हो जाएगा स्टेप थ्री। मतलब शॉर्ट ट्रिक मैं समझा रहा हूं, एग्जाम में इसका यूज कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद आई के बाद किसको आना चाहिए था, आई के बाद किसको आना चाहिए था, ध्यान से देखिए, I J K L M N L M N L M N, ठीक है। इसके बाद आना चाहिए था, इसके बाद आना चाहिए था एन को, ठीक है। तो बेस्ट हो चुका है, फैकल्टी हो चुका है, ईज हो चुका है। इसके बाद नसीम को आना चाहिए था क्योंकि एन से स्टार्ट है। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि इन तीनों को जब हम लोग लिखेंगे, इन तीनों को जब स्टेप थ्री में लिखेंगे और उसके बाद चौथा एलिमेंट जब हम लोग नसीम को लाएंगे तो नसीम तो बाय डिफॉल्ट पहले से ही आगे में है, ठीक है। नसीम हम लोग को लेना चाहिए था लेकिन वो तो पहले से ही आगे है, इसीलिए यहाँ पर ऑटो अरेंज हो चुका है, यहाँ पर ऑटो अरेंज हो चुका है। लेकिन नसीम इधर कहीं रहता तो फिर हम लोग को चार नंबर देकर ले जाना पड़ता, लेकिन नसीम को हम लोग को कहीं से लाना नहीं पड़ रहा है, बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट वो चौथे नंबर पे अरेंज रहेगा, क्योंकि ये तीनों बेस्ट, फैकल्टी और ईज को जब आप आगे ले जाइएगा और बाकी को देख देख के उतारना चाहेंगे कि बाकी जो बच गए हैं, तो बाकी बचे हुए में नसीम ही तो चौथे नंबर पे आ जाएगा बाय डिफॉल्ट, इसीलिए नसीम ऑटो अरेंज हो चुका है। तो नसीम जो है वो चार नंबर में नहीं जाएगा, वो थ्री का ए हो जाएगा, थ्री का ही ऑटो अरेंज हो जाएगा, थ्री का ए, ठीक है। अब एन के बाद, नसीम के बाद अब हम लोग को क्या चाहिए था, M N O P Q R, O P Q R, तो अब आर होना चाहिए था, लेकिन क्या अब नसीम के बाद बाय डिफॉल्ट are he reasoning, are ही पहले आ रहा है क्या? नहीं नहीं, पहले तो सर है, फिर दा है, बाद में रीजनिंग है। यदि आर यदि यहाँ पर रहता, सर की जगह पे यदि रीजनिंग रहता आर, तो बाय डिफॉल्ट नसीम के बाद फिर बाय डिफॉल्ट रीजनिंग भी ऑटो अरेंज रहता, तो फिर रीजनिंग का नाम तब हो जाता थ्री का बी, थ्री का बी। लेकिन रीजनिंग इधर कहीं है तो मुझे उसको फिर सजाना पड़ेगा, ले जाना पड़ेगा, इसीलिए इसका नाम हो जाएगा चार नंबर, चार नंबर। और R S T, R S T, R के बाद एस, आर के बाद एस होता है और एस के बाद टी होता है, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि आर के बाद एस होता है और अब तो बचे हुए जितने भी हैं उसमें से तो आगे से देखने पर तो अब एस का ही नंबर है ना, तो फिर ये यहाँ पर ऑटो अरेंज हो गया है। सर जो है वो ऑटो अरेंज है, मतलब फोर का ए, ये हो जाएगा फोर का ए, फोर का ए हो गया। और यदि सर यदि यहाँ नहीं रहता, सर से पहले और भी कुछ एलिमेंट रहते हैं, या फिर सर यहाँ होता और दा इधर रहता, तो सर को हम लोग को फोर के बाद फाइव नंबर नाम दे देते, ठीक है। तो चलिए पी क्यू आर एस हो गया, एस के बाद टी चाहिए, टी चाहिए, लेकिन अब तो टी ही बचा हुआ है और तो कुछ है भी नहीं बचा हुआ, इसीलिए टी जो है वो पाँच नंबर में नहीं जाएगा। बाकी जितने भी अरेंज, जितने भी हम लोग सेलेक्ट कर चुके हैं उनको लेने के बाद जब हम लोग दा को नोट करेंगे तो वो तो एज it is उसी स्टेप में ही आ जाएगा, इसीलिए पाँच नंबर नहीं होगा, ये हो जाएगा फोर का बी, फोर का बी हो जाएगा, ठीक है, फोर का बी, तो दा जो है, दा हो जाएगा फोर का बी, फोर का बी हो जाएगा, ठीक है। इससे ये पता चला कि टोटल चार स्टेप में ये तैयार हो जाएगा। मैं चाहता तो इसका लॉन्ग मेथड से लिख सकता था, स्टेप वन में एक एलिमेंट को लाते, वर्ड को, लेटर को, जो भी है, ठीक है, उसको लाते हैं, बाकी को अंदर कर देते हैं। फिर स्टेप टू में वन के बाद टू को लाते, फिर बाकी को अंदर कर देते। फिर स्टेप थ्री में वन टू के बाद थ्री तीसरा को ले आते, तीसरा को, बाकी सबको फिर धीरे धीरे अंदर कर देते। फिर स्टेप फोर में फिर तीसरा के बाद फिर चौथा को लाते, फिर बाकी को अंदर कर देते। मतलब बहुत ही टाइम लगता हम लोग को, ठीक है। लेकिन इसमें क्या किया, नंबरिंग कर दिए one two three, three A three B three B, four A four B, five A five B, six A six B, ऐसे करके, ठीक है। हम लोग नंबरिंग स्पीड से कर दीजिए, बस कुछ सेकंड आपको लगेगा, ठीक है। ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो आधा मिनट के अंदर में आप इस तरह से नंबरिंग कर लीजिएगा, ठीक है। नंबरिंग करने के बाद सपोज आपको पूछा जाएगा कि सपोज आपको पूछा जाएगा स्टेप टू कौन सा होगा, सपोज आपको पूछा जाएगा स्टेप टू कौन सा होगा, ठीक है। तो स्टेप टू के लिए क्या करेंगे, देखिए सपोज पूछा जाएगा ना कि स्टेप टू कौन सा होगा, तो स्टेप टू हो जाएगा, देखिए स्टेप टू हो जाएगा। सपोज पूछा जाएगा कि स्टेप टू क्या होगा, तो स्टेप टू हो जाएगा, स्टेप टू पूछा जाएगा तो पहले वन वाला को ले लीजिए, बेस्ट को ले लीजिए, पहले बेस्ट ले लेंगे, बेस्ट को ले लिए, और इसके बाद वन के बाद फिर टू को ले लेंगे, वन के बाद क्योंकि टू पूछा है तो टू को लेना पड़ेगा, फिर फैकल्टी को ले लेंगे, फैकल्टी, ठीक है, टू को ले लिए। अब इसके बाद टू बोला गया था तो वन वाले को ले चुके हैं, टू बोलेगा तो वन और टू को ले लीजिएगा, ठीक है, थ्री बोलेगा तो वन टू और थ्री को ले लीजिएगा, तो स्टेप थ्री हो जाएगा। स्टेप टू बोला जाएगा लिखने के लिए तो स्टेप वन वाले का एलिमेंट और स्टेप टू वाले का एलिमेंट ले लीजिए, और बाकी अब टू बोला गया है तो टू तक ही लेना है, फिर आगे नहीं जाना है। हाँ, लेकिन टू का ए, टू का बी, टू का सी यदि रहता ना तो वो भी टू में ही आता, टू का ए बी सी भी टू में ही आता है, वो भी लिखना पड़ता। अब क्या कीजिए, तो बाकी को एज it is note कर दीजिए, लेकिन आगे से देख देख कर। अब क्या क्या बचा, तो आगे से देख देख के देखिए, अब बच गया नसीम, बच गया नसीम, मैं एन शॉर्ट में लिख रहा हूँ नसीम, फिर, फिर उसके बाद सर एस, फिर उसके बाद आई, फिर आई, और आई के बाद फिर द, द हो गया, और द के बाद फिर बेस्ट तो हो चुका था, वन हो चुका है, ठीक है, तो इसको नहीं लेंगे। हाँ, फोर, फिर रीजनिंग, जो जैसे बचे, जो जैसे बचे हैं उसी तरह एज it is देख देख के उतारना है, और ये तो हो ही चुका था, ठीक है। तो स्टेप टू हो जाएगा best faculty Naseem sir is the reasoning, ठीक है। सपोज बोला जाएगा कि स्टेप थ्री क्या होगा, सपोज बोला जाएगा कि स्टेप थ्री क्या होगा, तो देखिएगा कि स्टेप थ्री को कैसे लिखेंगे। तो स्टेप थ्री हो जाएगा, स्टेप थ्री हो जाएगा, तो स्टेप थ्री हो जाएगा, स्टेप थ्री बोला जाएगा तो फिर उसी तरह से पहले वन वाले को लीजिए, पहले वन वाले को लीजिए, हाँ स्टेप थ्री बोला जाएगा तो पहले वन वाले को ले लीजिए बेस्ट, फिर वन के बाद टू को लीजिए फैकल्टी, फिर टू के बाद थ्री को लीजिए एज, और थ्री का ए बी भी है तो उसको भी लेना पड़ेगा, तो थ्री का ए को भी लीजिए नसीम, ठीक है। तो थ्री बोला गया था तो तीन तक जाना है, वन और वन का ए बी सी डी रहेगा तो वो भी लेना है, फिर टू, टू का ए बी सी रहेगा तो वो भी लेना है, फिर थ्री, थ्री का ए बी सी रहेगा तो वो भी लेना है, ठीक है। उसके बाद थ्री बोला गया था तो तीन तक ले लिए, तीन तक ले लिए, ध्यान से देख लीजिएगा कि थ्री तक का पूरा हो चुका है ना, थ्री ए थ्री बी यदि जो भी है तो वो जितना है सबको लेना पड़ेगा, बाकी सबको एज it is note कर दीजिए। आगे से देख देख कर क्या क्या बच गया, आगे से देखिए, हाँ आगे से देखेंगे तो किसको किसको जल्दी जल्दी में नोट करना है, तो वन टू थ्री तो हो चुका है, तो जिसका नाम वन है, जिसका नाम टू है, जिसका नाम थ्री है, उन सबको छोड़ के बाकी को नोट कीजिए आप, बाकी को नोट कीजिए। तो इधर से देखते जाइए, तो किसका नाम होगा पहले, तो सर, पहले सर आ जाएगा, ठीक है। फिर कौन बचेगा, वन टू थ्री छोड़ दीजिए, फिर उसका दा हो जाएगा, ठीक है। द के बाद one two one two three छोड़ दीजिए, क्योंकि स्टेप थ्री तक तो हो चुका है ना, स्टेप थ्री तक तो हो ही चुका है, यहां तक तो स्टेप थ्री है, देखिए यहां तक तो स्टेप थ्री है ना, यहां तक तो स्टेप थ्री है, वहां तक तो हो ही चुका था, इसके बाद का देखना था, ये सब एलिमेंट तो हो ही चुके हैं। तो उसके बाद क्या बचा, सर बच गया, फिर इसके बाद दा बच गया, दा के बाद फिर रीजनिंग बच गया, रीजनिंग बच गया, रीजनिंग बच गया, और तो कुछ है नहीं, ठीक है। तो ये हो गया स्टेप थ्री, ये शॉर्ट में स्टेप थ्री हो गया। मान लीजिए किसी इनपुट, कोई एक इनपुट है जो कि सात आठ नौ दस स्टेप में जा रहा है, तो उसमें जल्दी से नंबरिंग कर दीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव से नंबरिंग कर दीजिए। फिर आपको यदि पूछेगा स्टेप सेवन क्या होगा, तो फिर वन वाला, टू वाला, थ्री वाला, फोर वाला, फाइव वाला, सिक्स वाला और सेवन वाला, बाकी सबको जो बच गया सेवन के बाद उसको एज it is बस उसके पीछे पीछे रख दीजिए, हो जाएगा डायरेक्ट स्टेप सेवन। इससे क्या होगा, स्टेप वन से सिक्स तक आपको बनाना नहीं पड़ा और आपका टाइम बच गया, समझ रहे हैं। इसलिए ये, ये शॉर्ट ट्रिक है, है ना, ये शॉर्ट ट्रिक है। अब जैसे इसमें है, मैंने और एक, और एक एग्जांपल मैंने लाया है, एक इनपुट है, इनपुट में क्या लिखा है, but come free are so not it, ठीक है। और मान लीजिए इसको स्टेप वाइज अरेंज करना है और ए टू जेड में सजाना है और ऑटो अरेंज केस लेना है, auto arrange case step wise लेना है, ठीक है। तो इसको कैसे हम लोग को बनाना चाहिए, A to Z, A to Z स्टेप वाइज और ऑटो अरेंज केस, ठीक है। तो सबसे पहले किसको लेंगे, तो सबसे पहले ए वाला वर्ड लेंगे, तो ए वाला तो शायद हाँ है, ए वाला है, ठीक है, आर, आर है, ठीक है। तो नंबर वन, इसको नंबर वन कर देंगे, ठीक है। ए के बाद, इसके बाद किसको आना चाहिए था, तो इसके बाद बी को आना चाहिए था, लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि इसके बाद बाय डिफॉल्ट तो बी पहले से ही आगे में है, पहले से ही आगे में, मतलब अभी अभी मुझे जिसको लेना है यदि सबसे पहले उसी से भेंट हो जाएगा उसी को बोलते हैं ऑटो अरेंज। जैसे सबसे पहले हम लोग को आर लेना चाहिए था, आर, तो क्या आर सबसे पहले था क्या? नहीं, आर तो एक दो तीन चौथे नंबर पे था, इसलिए ऑटो अरेंज नहीं है। आर के बाद मुझे बट लेना है, तो बट लेना है तो अब तो सबसे पहले मुझे बट ही दिख रहा है, यानी ये ऑटो अरेंज है, वो ऑटो अरेंज है, ठीक है। वन का ए हो गया। अब इसके बाद मुझे सी चाहिए था, ए बी सी, तो सी को अब, अब तो अब तो आगे से देखने पर बट तो हो चुका है, सेलेक्टेड वाले विदाउट सेलेक्टेड में तो सबसे पहले काम ही बचा हुआ है ना, इसीलिए फिर ये ऑटो अरेंज हो जाएगा। इससे पहले तो और कुछ है भी नहीं, जो भी है वो तो सेलेक्टेड ही है ना, और बाय डिफॉल्ट ए बी के बाद सी को ही आना चाहिए था, इसलिए यहां पर ऑटो अरेंज हो जाएगा। तो वन का बी हो जाएगा, वन का बी, ठीक है। इसके बाद A B C, A B C D E, D E F, D E F, यानी ई आना चाहिए था, ई। तो इधर से देखने पर सबसे पहले ई तो नहीं आएगा, पहले तो इधर विदाउट सेलेक्टेड में फ्री है, फिर सो है, फिर नॉट है, इसलिए यहाँ ऑटो अरेंज नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर ईट का नाम तब टू हो जाएगा, इसका नाम टू हो जाएगा। तो A B C D E F, अब इसके बाद एफ चाहिए, लेकिन एफ जो है उससे पहले तो और कुछ है नहीं, तो इसलिए टू का ए हो जाएगा, टू का ए हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद F G H I J K L M N, L M N O P Q R S, L M N, अब एन चाहिए तो एन तो सबसे पहले नहीं है, उससे पहले तो अभी सो भी बचा हुआ है, इसलिए यहाँ ऑटो अरेंज नहीं हो पाएगा। यदि सो नहीं रहता, यहाँ पर सो नहीं रहता तो टू का बी हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और M N O P Q R S, तो अब तो एस ही बच रहा है, और एस, एस को छोड़ के और तो कुछ है भी नहीं, यानी थ्री ए हो जाएगा। और एस से पहले और कुछ भी रहता यहाँ पर जेबरा या कुछ रहता, ठीक है, तो हो जाता फोर, तो ये थ्री का ए हो जाएगा, थ्री का ए हो जाएगा। मतलब टोटल, टोटल तीन स्टेप्स लगेंगे, है ना, थ्री स्टेप्स लगेंगे। यहां पर देखिए three steps will be required, three steps will be required, three steps will be required to complete, to complete this arrangement, to complete this arrangement. तीन स्टेप लगेंगे। और इससे मुझे क्या हुआ, मेरा टाइम वेस्ट नहीं हुआ। जो स्टेप पूछेगा उसी स्टेप को बस लिख देंगे। स्टेप टू पूछेगा तो वन वाला, वन का एबीसी है उनको भी, और टू वाला और टू का एबीसी है उनको भी, उतना को नोट करके बाकी सबको एज it is रख देंगे तो हो जाएगा स्टेप टू। समझ गए आप लोग? ठीक है, एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूं जो आपकी, आप लोग ध्यान दीजिएगा, देखिएगा ठीक से।
देखिए, तो इससे पहले मैंने आप लोगों को मशीन इनपुट का बहुत सारा एग्जाम्पल मैं बता चुका हूं, ठीक है, कुछ कुछ फैक्ट बता चुका हूं, कैसे कैसे ध्यान देना है, auto arrange, non auto arrange, ठीक है, कैसे कैसे स्टेप वाइज लेना है। तो उसके बाद मैंने एक इनपुट दिया आप लोगों को, the form input क्या है, the former Rajya Sabha chairman Najma Heptulla. The अलग है, फॉर्मर अलग है, राज्य अलग है, सभा अलग है, चेयरमैन अलग है, नजमा अलग है, हेपतुल्ला अलग है, ठीक है। और हिंट क्या है, हिंट है कि स्टेप वन में ए टू जेड वाला एक वर्ड लेना है और स्टेप टू में फिर जेड टू ए वाला एक वर्ड लेना है और अल्टरनेट चलता रहेगा। एक बार इस, इस, एक बार ए टू जेड वाला वर्ड, एक बार जेड टू ए, एक बार ए टू जेड, एक बार जेड टू ए, एक बार ए टू जेड, एक बार जेड टू ए, मतलब कि अल्टरनेट मैंने लिखा है। और हाँ, याद रखना है कि ऑटो अरेंज केस लेना है। ऑटो अरेंज केस मतलब अल्टरनेट, मतलब मैं बोलना चाह रहा हूं कि स्टेप थ्री में फिर लेंगे ए टू जेड, स्टेप थ्री में फिर ए टू जेड आ जाएगा और स्टेप फोर में फिर जेड टू ए आएगा, मतलब एक बार ए टू जेड, एक बार Z to A, alternate alternate A to Z Z to A, A to Z Z to A, A to Z Z to A और ऑटो अरेंज केस लेना है। तो चलिए स्टेप वन में सबसे पहले ए टू जेड में देखते हैं कि किसको लेना चाहिए। ए टू जेड में सबसे छोटा कौन है, सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा है चेयरमैन। चेयरमैन तो चेयरमैन का नाम हो जाएगा वन नंबर, चेयरमैन का नाम हो जाएगा वन नंबर, ठीक है। अब चलिए, अब हम लोग को इसके बाद जेड टू ए चाहिए, मतलब जो सबसे बड़ा है डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे बड़ा कौन है, तो A P Q R S T, P Q R S T, R S T, तो टी सबसे बड़ा है, टी सबसे बड़ा है, मतलब एक बार ए टू जेड हो गया, चेयरमैन सबसे छोटा, अब सबसे बड़ा चाहिए, लेकिन सबसे बड़ा द है और राइट्स इधर से देखने पर, आ, इधर से देखने पर सबसे पहले द, द ही हम लोग को मिल रहा है, यानी कि तब तो ये ऑटो अरेंज है, तो इसका नाम हो जाएगा वन का ए, वन का ए हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग को इसके बाद चाहिए छोटा, एक बार छोटा हो गया, एक बार बड़ा हो गया, अब हम लोग को छोटा चाहिए, alternate A to Z Z to A, A to Z Z to A. अब छोटा में कौन है, तो छोटा में अब फॉर्मर है, एफ, एफ है, तो वो भी ऑटो अरेंज ही है, इससे पहले तो और कुछ है भी नहीं, तो इसका नाम हो जाएगा वन का बी, वन का बी, वन का बी हो गया, ठीक है। अब इसके बाद छोटा हो गया, अब हम लोग को बड़ा चाहिए, बड़ा में कौन है, M N O P Q R S, अब एस है, सभा है, लेकिन इधर से देखने पर सबसे पहले सभा तो नहीं है, सबसे पहले तो राज्य था, इसलिए यहां पर ऑटो अरेंज नहीं हो पाएगा, तो इसका नाम हो जाएगा टू नंबर, टू नंबर इसका नाम हो जाएगा टू नंबर। लेकिन यदि राज्य यहां पर नहीं रहता, राज्य यहां पर नहीं रहता तब वन का, वन का सी हो जाता, वन का बी के बाद वन का सी हो जाता, ठीक है। सभा हो गया बड़ा, अब हम लोग को छोटा लेना है, छोटा कौन है, एम जी एच, अब छोटा है एच, हेपतुल्ला, लेकिन हेपतुल्ला से पहले तो और भी इधर बचे हुए हैं, सबसे पहले तो हेपतुल्ला नहीं है, यदि सबसे पहले हेपतुल्ला ही रहता और नजमा नहीं रहता, राज भी नहीं रहता, तब तो फिर टू का ए हो जाता, यानी थ्री नंबर होगा, थ्री नंबर, थ्री नंबर हो गया। तो छोटा था, अब हम लोग को बड़ा चाहिए था, तो बड़ा कौन है, M N O P Q R, अब आर है, लेकिन आर से पहले तो कुछ बचा हुआ है भी नहीं, इसलिए थ्री का ए हो जाएगा। आर से पहले कुछ भी बचा हुआ रहता तो वो तब फोर होता, ठीक है, तो थ्री का ए हो जाएगा, थ्री का ए, और हो गया राज्य। अब इसके बाद एक छोटा चाहिए, तो छोटा में तो अब नजमा, एक ही नजमा बचा हुआ ही और तो कुछ है भी नहीं, तो थ्री का बी हो जाएगा, थ्री का बी, यानी टोटल तीन स्टेप में ये तैयार हो गया। अब आपको यदि पूछेगा कि स्टेप टू या स्टेप, स्टेप वन कौन सा होगा, तो देखिए स्टेप वन कौन सा होगा, तो स्टेप, स्टेप वन होगा chairman, chairman the former, chairman the, फिर फॉर्मर और वन बोला है तो वन तक ही जाके रुक गए, फिर बाकी को एज इट इज देख देख के आगे से बोल देंगे राज्यसभा नजमा हेपतुल्ला, ये हो जाएगा स्टेप वन। ठीक है, तो मैं होप करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। तो इसके बाद फिर नेक्स्ट इसका जो आगे का जो क्वेश्चन होगा और भी अलग पार्ट होगा मशीन इनपुट का, वो अलग पार्ट मैं लेकर फिर बहुत जल्द आऊँगा। ठीक है, आप लोग यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं नए नए इसी तरह के वीडियोज लाते ही रहता हूँ। ठीक है, और आप लोग कोशिश करें कि हमेशा जुड़े रहें और आपका जो भी टारगेट है हम लोग जरूर पूरा करेंगे, हम लोग सब आप लोग के लिए लगे हुए हैं। ठीक है, और फ़ायदा इसका उठाइए और एक दूसरे को भी बताइए और ये सब प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care. अपना ख्याल रखिएगा सब लोग।